अस्सलाम viewers, welcome to my channel cooking with Farhat के साथ तमाम व्यूअर्स को मेरा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज बना रहे हैं Cabbage stir fry. तो Cabbage stir fry करने के लिए हमने यहाँ पर ली है Cabbage. इसको हमने हाथों से इस तरह से तोड़ लिया। पहले मैंने Cabbage को अच्छी तरह से वॉश कर लिया था। वॉश करके इस तरह से इसके हमने पीसेस कर लिए। यहाँ पर हमने लिए है हरी प्याज, जिसके छोटे पीसेस कर लिए हैं, अदरक के टुकड़े लिए हैं, गार्लिक लिया है, लहसुन उसके भी बारीक चॉप टुकड़े कर लिए हैं और हरी मिर्चें ली हैं। ये हमने तिल लिए हैं, soya sauce लिया है। इसी के अंदर हमने हाफ़ टी स्पून ऑयस्टर सॉस मिला दिया है और थोड़े से तिल मिला दिए हैं। ऑयस्टर सॉस, soya sauce और तिल। ये हमने लिए हैं ड्राई olives और ये हमने लिया है सॉल्ट, ब्लैक पेपर। तो इसे पहले फ्राई करते हैं। साथ में ये एक बॉयल एग लिया है और बॉयल एग को आखिर में जो है वो इसमें ऐड करेंगे, इसको छील लेंगे। सबसे पहले Cabbage फ्राई करते हैं। सबसे पहले ऑयल लिया हाफ़ कप, ठीक है, हाफ़ कप ऑयल लेके इसके अंदर ये हम ये Cabbage डाल देंगे। Cabbage को पहले हम 3 से 4 मिनट फ्राई करेंगे नॉर्मल फ्लेम पर, ठीक है। इसे अच्छी तरह से फ्राई करके फिर ये सारी चीज़ें शामिल करेंगे इसके अंदर, तमाम इंग्रेडिएंट्स। जो है वो 3 से 4 मिनट फ्राई किया। अब इन सब चीज़ों को इसके साथ फ्राई करते हैं, जिंजर, गार्लिक और हरी प्याज को, ठीक है। इसको फ्राई करके अब इसके अंदर जो है वो 1 मिनट इसको इस तरह अच्छी तरह से मिक्सअप सौटे कर लेंगे सबको, सब वेजिटेबल्स को, कि इनमें इसका फ्लेवर ऐड हो जाए अच्छी तरह से। इसे अच्छी तरह से हमने मिक्सअप कर लिया। अब इसके अंदर जो है वो हम ऑयस्टर सॉस और soya sauce शामिल करेंगे। इसको इसके साथ मिक्स करते हैं, ठीक है, अच्छी तरह से, और इसे 1 से 2 मिनट कुक करते हैं। ये olives शामिल करते हैं और इसे 1 से 2 मिनट कुक करके फिर सर्व करते हैं। इसमें एग शामिल करते हैं और तिल शामिल करते हैं। ये हमने सॉल्ट इसमें शामिल किया है, ठीक है। इसको अच्छी तरह से मिक्सअप फ्राई करते हैं 1 से 2 मिनट तक। जी Cabbage stir fry को हमने प्लेट में सर्व कर लिया है। ये हमने जो बॉयल एग लिया था उसके पीसेस कर दिए। ये तिल लिए हैं, तो तिल को जो है वो इसके ऊपर जो है वो हल्का हल्का सा गार्निश कर देंगे सब जगह, ठीक है। ये तिल शामिल किए इसके अंदर, ठीक है। और इसके अंदर अब हम ब्लैक पेपर शामिल करेंगे। ये हमने लिया है काली मिर्च, ठीक है। तो ये हम इसके ऊपर थोड़ी सी एग्स पर और इसमें शामिल कर देंगे। बहुत आसान, इजी, क्विक सा जो है वो हमारा
Cabbage stir fry, जो कि बहुत हेल्दी और खाने में बहुत टेस्टी है और बनाने में बेहद आसान है। रेसिपी पसंद आती है तो थम्स अप कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दीजिएगा। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे न्यू मज़ेदार रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।